मेरे प्यारे देश वासियों, आज देश के महान विचारक सी अर्विंदो की जन्म जैन्ती भी है साल 2022 में उनका 150 वा जन्म जैन्ती का परव है सी अर्विंदो भारत के उजबल भविश के स्वप्न द्रस्टा थे वो कहते थे कि हमें उतना सामर्थवान बनना होगा जितना हम पहले कभी नहीं थे हमें अपनी आदतें बदलनी होगी, एक नए रदे के साथ अपने को फिर से जागरिद करना होगा सी अर्विंदो की ये बाते हमें अपने करियतव्यों का ध्यान दिलाती है एक नागरीक के तौर पर एक समाज के तौर पर हम देश को क्या दे रहे हैं ये भी हमें सोचना होगा हमने अधिकारों को हमेशा महत्व दिया है उस कालखन में उसकी जरुद भी रही है लेकिन अब हमें कर्तवियों को सर्वोपरी बनाना है सर्वोपरी रखना है जिन समगल्पों का विड़ा आदेश ले उठाया है उन्हें पूरा करने के लिए हर जन को जुड़ना होगा हर देश वाची को इसे ओन करना होगा देश के जल सरुक्षन का अभियान शुरू किया है तो हमारा कर्तव है पानी बचाने को अपनी आदत से जोड़ना देश अगर डिजिटल लेंदेन पर बल दे रहा है तो हमारा भी कर्तव है कि हम भी कम से कम कैस्ट वारा ट्रांजेक्शन करना देश ने लोकल फोर वोकल का अभियान शुरू किया है तो हमारा कर्तव है कि जादा से जादा स्थानिय उत्पादों को खरीदे देश के प्लास्टिक मुक्त भारत की जो हमारी कलपना है हमारा कर्तव है कि संगल यूज प्लास्टिक को इस्तमाल पुरी तरह हमें रोकना होगा ये हमारे ही कर्तव्य है कि हम अपनी नदियों में गंदगी न डाले अपने समंदर के किनारों को स्वच रखे हमें स्वच भारत मिशन को भी एक और नए मुकाम तक पहुंचाना है आज जब देश आजादी के 75 वर्ष के उपलव में आजादी का अमुरुत महुत समु मना रहा है तो हमें इस आयोजन से जुड़ना भी उसके में बड़ चड़कर के हिस्सा लेना संग्यपों को बार बार जगाते रहना यह हम सबका कर्टब्य है अपने स्वाधिंता संग्राम को ध्यान में रखते हुए आप जो भी करेंगे जो भी अमुरुत की बुन की तरह अवश्य पवित्र होगा और कोटी कोटी भारतियों के प्रयाँ से बनाए अमरित कम आने वाले वर्षों के लिए प्रेणा बनकर उच्छा जगाएगा